स्क्रीन पर आपके सामने कुछ प्रोजेक्ट शो हो रहे हैं जो कि कॉपी राइटिंग, article writing और राइटिंग से रिलेटेड हैं और इनके लिए आपको डॉलर्स में पेमेंट दी जा रही है। आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाली हूँ जहां पर आपको राइटिंग के साथ साथ दूसरी कैटेगरीज में भी प्रोजेक्ट्स मिलेंगे। अगर आप इन प्रोजेक्ट्स पर काम करके डॉलर्स में अर्निंग करना चाहते हैं और अपना विड्रॉ जैज़ कैश और ईजी पैसा में लेना चाहते हैं तो चलिए मेरे साथ इस वीडियो की तरफ।
सबसे पहले आप गूगल पर आएंगे और यहाँ पर आप टाइप करेंगे वर्काना, तो ये वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर नीचे की तरफ मैं थोड़ा सा आती हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर Pakistan के लिए दो अलग से पोर्टल्स बनाए गए हैं। उसकी वजह यह है कि Pakistan के फ्रीलांसर्स एक बड़ी तादाद में यहाँ पर काम कर रहे हैं और Pakistan से यहाँ पर काफ़ी सारी जॉब्स भी पोस्ट की जा रही हैं। अब ये मैं मेन वेबसाइट को ही यहाँ से ओपन कर लेती हूँ। वर्काना एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर आपको अराउंड the world तमाम कंट्रीज़ की बेहिसाब जॉब्स मिलती हैं। यहां पर आप अपनी मर्जी की कैटेगरी में काम करके यहां से डॉलर्स में अर्निंग कर सकते हैं। Trusted by Riverside, Globant, Johnson and Johnson, Unilever, ये तमाम बड़े ब्रांड्स हैं। ये वेबसाइट इन तमाम ब्रांड्स की ट्रस्टेड है। ये ब्रांड्स इनके साथ काम कर चुके हैं, इनके साथ कोलैबोरेट कर चुके हैं। इस वेबसाइट को जॉब प्रोवाइड करते हुए दस साल से ज़्यादा हो चुका है। अब हम ऊपर की साइड पर आते हैं और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, I want to hire, do you want to work. तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर काम सर्च करने आए हैं तो हम do you want to work वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। अब हमारे सामने रिमोट जॉब्स का पेज आ जाएगा। अब आपने यहाँ पर I want to work वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे और पहले आपको I want to hire के दो ऑप्शंस मिलते हैं, उसके बाद I want to work के दो ऑप्शंस मिलते हैं। तो आपने I want to work की सेकंड वाली कैटेगरी जो कि फ्रीलांसर है इस पर क्लिक कर देना है। क्योंकि हम यहाँ पर एज अ फ्रीलांसर काम करना चाहते हैं इसलिए हमने इस ऑप्शन को चूज किया। इसके बाद आपके पास साइन अप पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपके पास कंटिन्यू विद फेसबुक का ऑप्शन है, कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन है। आप चाहें तो सिंपली कंटिन्यू विद गूगल करके अपनी गूगल की आईडी से इसे साइन अप कर सकते हैं। अदरवाइज आप फुल नेम यहाँ पर एंटर करेंगे, अपना ईमेल एड्रेस एंटर करेंगे, पासवर्ड लिखेंगे, यहाँ से अपना कंट्री सिलेक्ट करेंगे। फिर इसके बाद आप इस चेक को क्लिक करेंगे और क्रिएट your account के बटन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपके सामने डिफरेंट कैटेगरीज आ जाती हैं। आप जिस कैटेगरी पर चाहें वर्क कर सकते हैं, लेकिन जो सबसे इजी कैटेगरी है जिस पर हर कोई इजीली वर्क कर सकता है, जिसके लिए किसी स्किल और एक्सपर्टाइज की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली एआई चैटबॉट को यूज़ करके काम कर सकते हैं, वो है आपकी राइटिंग एंड translation वाली कैटेगरी। तो हम इस कैटेगरी को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देंगे। अब आपने यहाँ पर बताना है कि राइटिंग एंड translation की किस सब कैटेगरी पर आप काम करना चाहते हैं। तो आप यहाँ से आर्टिकल राइटर सिलेक्ट कर सकते हैं, अकेडमिक राइटर सिलेक्ट कर सकते हैं, क्रिएटिव राइटर सिलेक्ट कर सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। इसके बाद हमारे पास स्किल्स का ऑप्शन है। यहाँ पर आपने कोई तीन स्किल्स चूज करने हैं। मैं यहाँ से एक article writing चूज कर लेती हूँ, उसके बाद क्रिएटिव राइटिंग और कॉपी राइटिंग चूज कर लेती हूँ।
इसके बाद हम नीचे की तरफ आते हैं। यहाँ पर आपने ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस बताना है कि आपके पास कितने साल का एक्सपीरियंस है। तो यहाँ से आप 1 टू 3 ईयर सिलेक्ट कर सकते हैं, 3 टू 5 ईयर सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर 1 टू 3 ईयर सिलेक्ट कर रही हूँ। इसके बाद आपने बताना है कि एज ए क्रिएटिव राइटर आपने कितने साल काम किया है, तो यहाँ से भी आपने अपना एक्सपीरियंस चूज कर लेना है। इसके बाद इसी तरह से आपने कॉपी राइटिंग के लिए भी चूज कर लेना है। आप ऊपर से जो स्किल्स चूज करेंगे उनके एक्सपीरियंसेस आपने नीचे बताने हैं। उसके बाद आप कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपने अपनी प्रोफाइल इमेज सिलेक्ट करनी है। अगर आप अपनी इमेज सिलेक्ट नहीं करना चाहते तो आप राइटिंग से रिलेटेड कोई और पिक्चर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन बॉयज़ को मैं ये रेकमेंड करूंगी कि वो अपनी ही पिक्चर लगाएं, क्योंकि जब आप अपनी पिक्चर लगाते हैं तो आपकी प्रोफाइल रैंक करती है। इसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आपने अपना फ़ोन नंबर ऐड करना है। प्लस नाइन टू Pakistan का कोड है। इसके बाद आप आगे से अपना यहाँ पर नंबर टाइप करेंगे। इसके बाद आपके पास लैंग्वेज का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपने इंग्लिश ही सिलेक्ट करना है क्योंकि इंग्लिश इंटरनेशनल लैंग्वेज है। आपने राइटिंग भी इंग्लिश में ही करनी है, इसलिए आप यहाँ पर इंग्लिश ही सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देंगे। अब इनकी तरफ से आपकी जीमेल पर एक ईमेल आई होगी, आपने जाकर उसे चेक करना है। यहाँ पर मेरे पास इनकी तरफ से एक्टिवेट your account की मेल आ चुकी है। यहाँ मैं नीचे की तरफ आऊँगी, एक्टिवेट your account का बटन मिलेगा, आपने इस बटन पर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं your account has been activated, हमारा अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट हो गया है। इसी तरह से आपने भी पहले अपना अकाउंट लाजमी एक्टिवेट कर लेना है।
अब ये आपकी प्रोफाइल को व्यू करेंगे और 15 दिन के अंदर आपके पास अकाउंट अप्रूवल की मेल आ जाएगी। इसके साथ ही ये आपको ऑफर दे रहे हैं कि आप नाइन डॉलर यहाँ पर इन्वेस्ट करके जल्दी अप्रूवल ले सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर कोई investment करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 15 दिन में यहाँ पर आपकी प्रोफाइल खुद ही अप्रूव हो जाती है और आपके पास अप्रूवल की मेल आ जाती है, इसलिए आपने यहाँ पर कोई investment नहीं करनी है।
आप नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास फाइंड वर्क का बटन आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने डिफरेंट प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं। यहाँ से अपनी मर्जी का प्रोजेक्ट चूज करने के लिए आप ऊपर सर्च बार पर आएंगे और यहाँ पर आपने राइटिंग टाइप करना है और इसको सर्च कर लेना है। अब आपके सामने सारे राइटिंग के प्रोजेक्ट्स आ जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं फिफ्टी डॉलर दे रहे हैं ये इस प्रोजेक्ट के लिए। ये सेकंड प्रोजेक्ट में आपको ढाई सौ से पाँच सौ डॉलर दिए जा रहे हैं। इस तरह के आपके पास राइटिंग से रिलेटेड बहुत सारे डिफरेंट प्रोजेक्ट्स आ जाएंगे जिनमें आपको पर आवर के हिसाब से भी सैलरी मिल रही होगी और पर प्रोजेक्ट के हिसाब से भी सैलरी मिल रही होगी। आपने अपनी मर्जी का प्रोजेक्ट चूज करके उस पर बिड करनी है। लाइक मुझे ये वाला प्रोजेक्ट बहुत कंपेलिंग लग रहा है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि हमें एक ऐसे फ्रीलांसर की तलाश है जो कि हमारे क्लोथिंग ब्रांड को एडवर्टाइज करे, उनके लिए आर्टिकल लिख कर दे, जिसके जरिए लोगों में हमारे ब्रांड की अवेयरनेस पैदा हो। इस काम के लिए ये आपको ढाई सौ से पाँच सौ यूएसडी दे रहे हैं, यानी ढाई सौ से पाँच सौ डॉलर दे रहे हैं। अगर मैं मिनिमम ढाई सौ डॉलर के हिसाब से ही इसको कैलकुलेट करती हूँ तो पाकिस्तानी करेंसी में सिर्फ एक प्रोजेक्ट की सैलरी हमें सत्तर हज़ार रुपये मिलेगी।
ये एक प्रोजेक्ट का मतलब एक आर्टिकल नहीं है, आपको डिफरेंट आर्टिकल्स इस पर लिख कर देने होंगे। एक प्रोजेक्ट के अंदर मुख्तलिफ आर्टिकल्स होते हैं। अगर आपको प्रोजेक्ट के हिसाब से प्राइस मिल रही है तो उस प्रोजेक्ट का पूरा काम कंप्लीट करने की वो सैलरी होती है। अब यहाँ पर आप प्लेस अ बिड के बटन पर क्लिक करेंगे तो ये आपको कह रहे हैं कि आपने एक इनिशियल टेस्ट क्लियर करना है, उसके बाद आप बिड कर सकते हैं। आपने गो टू टेस्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। ये जो टेस्ट अभी आपके सामने स्टार्ट होने जा रहा है ये कोई ग्रामेटिकल टेस्ट नहीं है, बल्कि ये इनकी वेबसाइट से ही रिलेटेड टेस्ट है। इनकी वेबसाइट के बारे में ही सवाल जवाब हैं। तो आपने ये सारी चीज़ों को पढ़ते जाना है और आगे की तरफ राइट हैंड साइड पर इसको घुमाते जाना है। तो ये सेकेंड इन्फॉर्मेशन आ जाएगी आपके पास। जैसे यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर सकते। फिर आपने राइट साइड पर इसको स्क्रॉल किया, let's be nicer to other, आपने सारे क्लाइंट्स के साथ पोलाइटली बात करनी है। इसी तरह से आप राइट हैंड साइड पर स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपके पास स्टार्ट टेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। आपने स्टार्ट टेस्ट के बटन पर क्लिक करना है। अब आपके सामने दस सवाल आएंगे जो कि इस वेबसाइट से ही रिलेटेड होंगे। आपने इसे पढ़कर सूटेबल आंसर पर क्लिक करना है। जैसे आप देख सकते हैं कि पहला सवाल इसने पूछा है कि क्या आप किसी सूरत अपनी इंफॉर्मेशन अपने क्लाइंट के साथ शेयर कर सकते हैं। तो जैसे अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर करना इनकी पॉलिसीज के खिलाफ है, तो हमने नेवर वाले बटन पर क्लिक किया। उसके बाद मैंने व्यू आंसर पर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं ये कह रहा है कि बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी तरह से आपने सारे सवालों के जवाब देने हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ जाएगा। अगर आपका कोई आंसर यहाँ पर गलत भी हो जाता है तो आपको दोबारा से अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा, इसलिए आप आराम से इन सवालात के जवाब दे सकते हैं। यहाँ पर कोई टाइमर भी नहीं है, आपने सिंपली सवालों को पढ़ के उसका सूटेबल आंसर नीचे चूज करना है। जैसे इस आंसर को मैंने यहाँ पर चूज किया और व्यू आंसर के बटन पर क्लिक किया तो ये कह रहा है कि ये सही आंसर है। इसके बाद मैंने अगेन नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया। आप सबके पास अलग अलग क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए आपने सवालों को सही तरह से पढ़ना है और फिर उनके आंसर्स देने हैं। कुछ सवाल इस तरह के भी आते हैं जिनके दो आंसर्स होते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने इस सवाल को पढ़ा और मुझे लगता है इसका आंसर ए और डी है, तो नीचे ई वाले ऑप्शन में हमें A and D are correct का ऑप्शन आ रहा है। तो इस बटन पर मैंने क्लिक किया, व्यू आंसर किया तो ये बता रहा है कि यही सही आंसर है। इस तरीके से आपने यहाँ पर सारे सवालों को कंप्लीट करते जाना है। सारे सवालों का जवाब देने के बाद आपके पास फिनिश टेस्ट का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको बता रहे हैं कि congratulation you have pass the initial mandatory test. यहाँ पर आपका टेस्ट क्लियर हो चुका है। अब आप यहाँ पर काम करने के लिए एलिजिबल हैं। आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद आप दोबारा से अपने प्रोजेक्ट की तरफ आएंगे और यहाँ प्लेस अ बिड के बटन पर क्लिक करेंगे तो ये आपको कह रहे हैं कि आपने अभी तक अपने आवरली रेट सेट नहीं किए हैं, तो आप जाकर अपनी प्रोफाइल को एडिट कीजिए, उसमें रेट सेट कीजिए। एडिट योर प्रोफाइल के बटन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके सामने आपकी प्रोफाइल शो हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं आवरली रेट के आगे पेंसिल बनी हुई है, आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर अब आपके पास एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। आवरली रेट में आप अपने रेट लिख देंगे जो कि आपने कम रखने हैं। यूजुअली यहाँ पर आवरली रेट पंद्रह डॉलर होते हैं, तो आपने पंद्रह डॉलर से कम कम रखने हैं, यानी बारह डॉलर या तेरह डॉलर आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप रेट कम रखेंगे तो डेफिनेटली आपकी प्रोफाइल रैंक करेगी, आपको आसानी से प्रोजेक्ट्स मिल सकेंगे। क्योंकि अभी आपके पास यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस नहीं है, स्टार्टिंग में आपने अपने रेट कम ही रखने हैं।
दस डॉलर, बारह डॉलर पर आवर के हिसाब से आप यहाँ पर रेट सेट कर सकते हैं। फिर आप सेव के बटन पर क्लिक कर देंगे, आपके आवरली रेट यहाँ पर सेट हो जाएंगे। इसके बाद आप नीचे की साइड पर आएंगे और यहाँ पर आपने अपनी प्रोफाइल को मजीद और कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पर आप अपना प्रोजेक्ट ऐड कर सकते हैं। ऐड प्रोजेक्ट पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप अपना प्रोजेक्ट का टाइटल देंगे, वो प्रोजेक्ट जो आप पहले कभी कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आज से पहले आपने कोई प्रोजेक्ट नहीं किया तब भी आप यहाँ पर किसी ना किसी प्रोजेक्ट की डिटेल ऐड कर सकते हैं, किसी प्रोजेक्ट का टाइटल दे सकते हैं, उसके बारे में पाँच छः लाइन की डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, उसके बाद उससे रिलेटेड स्किल लिख सकते हैं। जैसे अगर आपने राइटिंग का कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट किया है तो आप article writing यहाँ पर लिख सकते हैं, उसकी एक इमेज डाल सकते हैं। ऐड फाइल्स का ऑप्शन ऑप्शनल है, इसको आप छोड़ देंगे और सेव के बटन पर क्लिक कर देंगे। इस तरह से आपका एक प्रोजेक्ट यहाँ पर ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपने अबाउट मी में आकर अपने बारे में एक छोटी सी डिस्क्रिप्शन लिखनी है। उसके बाद सेव के बटन पर क्लिक करेंगे, आपकी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर ऐड हो जाएगी। इसी तरह से आप वर्क हिस्ट्री भी लिख देंगे और अपनी प्रोफाइल को यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। अब बात आती है कि आपने यहाँ से पेमेंट्स रिसीव कैसे करनी है। तो पेमेंट रिसीव करने के लिए आपको पेमेंट मेथड सेट करना होगा। उसके लिए आप यहाँ थ्री लाइंस पर राइट हैंड साइड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके पास माय फाइनेंसेस का ऑप्शन आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको विड्रॉल मेथड का ऑप्शन मिलता है, आपने विड्रॉल मेथड पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ये आपसे कह रहे हैं कि आप अपना पेमेंट मेथड सेट कर लीजिए ताकि जैसे ही आपके पास पेमेंट आए आप फौरी तौर पर उसे विड्रॉ कर सकें। यहाँ पर आपके पास पेयोनीर का ऑप्शन है और पेपाल का भी ऑप्शन है। जो लोग Pakistan में रहते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है पेयोनीर, क्योंकि पेयोनीर के थ्रू आप जैज़ कैश के अंदर अपनी पेमेंट्स विड्रॉ कर सकते हैं और जैज़ कैश एक ऐसा अकाउंट है जो कि हर एक के पास होता है। तो आपने यहाँ पेयोनीर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपका पेयोनीर का अकाउंट नहीं बना हुआ तो आप डायरेक्टली यहाँ से भी साइन अप कर सकते हैं। आप अपना पेयोनीर का अकाउंट यहीं से क्रिएट कर सकते हैं। पेयोनीर के ऑप्शन को आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद नीचे सेव चेंजेस के बटन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपका पेयोनीर का पेमेंट मेथड सिलेक्ट हो जाएगा। अब आपने अपने पर आवर रेट सेट कर लिए, अपना विड्रॉल मेथड सिलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद आपने अपनी पूरी प्रोफाइल को भी कंप्लीट कर लेना है। फिर जैसे ही आपके पास अप्रूवल की मेल आती है, आप अपनी मर्जी के इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स पर प्लेस अ बिड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने प्रोजेक्ट्स पर अप्लाई करेंगे। जैसे ही आपको कोई क्लाइंट मिलता है आपने उसके साथ प्रॉपर तरीके से वर्क करना है और इसी वेबसाइट के थ्रू आपने उससे पैसे रिसीव करने हैं। आप अपनी पेमेंट्स पेयोनीर के अंदर रिसीव करेंगे और फिर उसके बाद उसे जैज़ कैश के थ्रू विड्रॉ कर लेंगे। और जैसे ही आप किसी क्लाइंट का प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे तो आपने लाजमी उससे रिव्यूज़ ज़रूर लिखवाने हैं जो कि आपकी प्रोफाइल के अंदर ऐड होंगे, क्योंकि आपकी प्रोफाइल के अंदर जब रिव्यूज़ आ जाते हैं तो उसकी रेटिंग बढ़ जाती है, इसलिए आपने अपने क्लाइंट से रिव्यूज़ लाजमी लिखवाने हैं। I hope आपको सारा काम अच्छी तरह से समझ आ गया होगा, सारी चीज़ें क्लियरली समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अर्निंग मेथड के साथ। Till then grow yourself. अल्लाह हाफिज़।